Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज स्टार्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज 6.3। जी हाँ, एक्सरसाइज 6.3 हम पढ़ने जा रहे हैं और इसका नाम है एक्सरसाइज का tangent एंड नॉर्मल।
Normal
इस एक्सरसाइज का नाम है tangent and normal.
and normal
okay, तो tangent में हम क्या पढ़ेंगे, देखिए सबसे पहले हम ये समझते हैं कि स्लोप क्या होता है। ओके, स्लोप तो आपने लाइन का स्लोप पढ़ा था कि स्ट्रेट लाइन का स्लोप जो होता है, ये कोई स्ट्रेट लाइन है तो ये स्ट्रेट लाइन एक्स एक्सिस के साथ पॉजिटिव डायरेक्शन में एक पर्टिकुलर एंगल बनाती है। ओके, इस लाइन के स्लोप को, स्लोप का मतलब होता है ढाल, और वो ढाल निकालने के लिए आप ये जो एंगल बनता है इसका आप लेते हैं टेन, एम इक्वल टू कितने थीटा, टेन थीटा।
tan tan theta
तो आप जानते होंगे कि स्ट्रेट लाइन का स्लोप हमेशा फिक्स रहता है, वो कभी बदलता नहीं है, हमेशा ढाल स्ट्रेट लाइन का एक ही रहता है क्योंकि एक्स एक्सिस के साथ इसका एक ही एंगल बनता है। कहीं से भी आप एंगल बना लीजिए, चाहे यहाँ बना लीजिए, चाहे कहीं भी देख लीजिए, उसका एंगल कभी बदलता नहीं है। तो स्ट्रेट लाइन का जो ढाल होता है, जो स्लोप होता है m equal to tan theta, वो ऑलवेज फिक्स होता है। ऑलवेज क्या होता है? फिक्स होता है। बट देखिए कर्व जो होता है, कर्व का ढाल बदलता जाता है, कर्व का ढाल बदलता जाता है। तो कर्व पर खींची गई tangent के स्लोप को हम बोलते हैं डी बाई डी एक्स। फिर से सुनिएगा इस लाइन को, d y by d x क्या होता है? ये होता है slope of tangent, slope of tangent at curve, slope of tangent at curve.
tangent curve
अब ये कर्व पर आपको खींची गई tangent का स्लोप देगा, स्ट्रेट लाइन का नहीं है, ये कर्व पर खींची गई tangent का आपको स्लोप देगा।
straight line का नहीं है।
अब आप कहेंगे सर कर्व में तो बहुत सारे पॉइंट हैं, कर्व में तो बहुत सारे पॉइंट है सर, ऐसे तो इनफाइनाइट tangent खींची जा सकती है, किसका स्लोप देगा? तो भाई आप इसको जो पॉइंट दे दोगे, अगर आप इसको पॉइंट दे दोगे x one comma y one, तो ये सपोज ये पॉइंट आपका है, मान लीजिए x one comma y one.
Y one
तो अगर आप चाहते हैं कि मुझे इस पॉइंट पर खींची गई tangent का स्लोप मिल जाए, तो आप क्या करिए, आप इस कर्व को, इस कर्व का नाम है y is equal to f x, इस कर्व को आप डिफरेंशिएट करिए और डिफरेंशिएट करने के बाद x one y one put कर दीजिए। क्या कर दीजिए, x one comma y one put कर दीजिए, तो उस पॉइंट पर खींची गई tangent का स्लोप आ जाएगा। अगर ये एंगल थीटा है तो आपको इसका स्लोप मिल जाएगा m is equal to tan theta मिल जाएगा। और ये आपको थीटा वीटा से कोई मतलब नहीं है, अब आपको डायरेक्टली कैसे मिलेगा, d y by d x मिलेगा at the point x one comma y one.
d y y one
मतलब ये बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी कि जिस पॉइंट पर आपको tangent का स्लोप चाहिए है तो वो पॉइंट आपको पुट करना पड़ेगा। जिस पॉइंट पर आपको tangent का स्लोप चाहिए वो पॉइंट आपको क्या करना पड़ेगा, पुट करना है।
put करना।
देखिए यहाँ पे जिस पॉइंट पर आपको tangent का स्लोप चाहिए है वो पॉइंट आपको पुट करना पड़ेगा। एग्जाम्पल एक उठाता हूँ एनसीईआरटी का, एग्जाम्पल देखता हूँ एनसीईआरटी का एग्जाम्पल क्या कह रहा है। देखिए N C R T six point three चल रही है। पहला एग्जाम्पल मैं लूँगा, यस एग्जाम्पल है find the slope of to the tangent. आपको कह रहा है कि स्लोप फाइंड करिए। कर्व क्या दिया है, y equal to x cube minus x, x cube minus x, इस कर्व पर स्लोप फाइंड करिए। अरे भैया ये कर्व तो मान लो ऐसा ऐसा कहीं गया होगा, अब वो कर्व कैसा गया है सर जी, किस पॉइंट पर बताएँ, tangent किस पॉइंट पर खींचें और फिर किस पॉइंट पर स्लोप बताएँ। उन्होंने हेल्प दी होगी, उन्होंने कहा है x इक्वल टू कितना, टू।
टू पे।
सर आपने x बताया, आपने y नहीं बताया। भाई जरूरत हो तो निकाल लो, x की वैल्यू पुट कर दोगे कहीं पर तो y अपने आप उगल देगा।
हाँ।
तो y is equal to कितना हो जाएगा, टू का cube minus two, eight minus two मतलब कितना, सिक्स।
Two eight minus two four six
मतलब यदि कंप्लीट पॉइंट की बात करूं तो मुझे क्या बताना है, मुझे बताना है टू कॉमा सिक्स पर, टू कॉमा six पर खींची गई tangent का स्लोप।
comma six
मान लो ये पॉइंट है टू कॉमा सिक्स, कौन सा पॉइंट मान लो, ये मान लो टू कॉमा सिक्स, तो इस पर खींची गई tangent का आपको स्लोप बताना है।
six
ओके, तो कैसे बताओगे, कुछ नहीं, आप इसको बिंदास डिफ्रेंशिएट कर लो। तो d by D x कितना हो जाएगा, देखिए डी बाई डी एक्स कितना आ गया, three x square minus one, three x square minus one.
one
ये क्या निकल गया, tangent का स्लोप। क्या निकल गया, tangent का स्लोप।
slope
बट ये जनरल वैल्यू है, मतलब ये पूरे कर्व के लिए tangent का स्लोप है, पूरे कर्व के लिए। अब आपको पर्टिकुलर निकालना है, पुट करना है, तो x ही रखने की जगह टू रख पाओगे, y तो रख नहीं पाओगे, रख पाते y तो y भी रख देते।
करना है।
तो अब आप लिखेंगे d by D x at x equal to two, ऐसा डंडा बना दिया करिए, ये बताता है x equal to two, that is equal to three into two का स्क्वायर माइनस वन, थ्री का टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस वन, बोलिए आंसर कितना आ गया, इलेवन। तो मतलब इसका स्लोप कितना आएगा, इलेवन, करेक्ट आ गया, इसका स्लोप कितना आएगा, इलेवन।
Eleven
ओके, ये आ गया एक टाइप का क्वेश्चन। चलिए दूसरे टाइप का क्वेश्चन देखते हैं। दूसरे टाइप का क्वेश्चन ये है, कह रहा क्वेश्चन कि find the point, find the point on the curve y is equal to under root four x minus three minus one. ये माइनस वन, ये आपके पास एक कह रहा है एक कर्व है, इस पर आपको कोई पॉइंट फाइंड करना है, इस पर आपको क्या फाइंड करना है, पॉइंट फाइंड करना है, जिस पर खींची गई tangent का स्लोप आपको दिया गया कितना, टू बाई थ्री।
point slope
ओके, मतलब स्लोप की वैल्यू क्या दी गई है, two by three.
two by three
Slope की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, टू बाई थ्री।
by
मतलब इस बार स्लोप गिवन है और इस बार आपको पॉइंट फाइंड करना है। पहले क्या था, पॉइंट दिया रहता था और स्लोप फाइंड कर देते, अब आपको स्लोप दिए हुए हैं और पॉइंट फाइंड करना है, समझ गए ना। तो चलिए देखिए भाई हम निकाल लेते हैं, जनरल स्लोप निकाल लेते हैं। तो d by d x equal to directly करूंगा one upon two under root four x minus three, और ऊपर फोर एक्स का कितना आएगा, फोर आ जाएगा, और थ्री का तो जीरो हो गया।
four x minus three four. हाँ।
ओके, काट दो भाई इसको, ये कितनी हो गया, टू, मतलब d by d x यानी जनरल स्लोप m की वैल्यू कितनी आ चुकी है? Two upon under root four x minus three.
Three
Yes और नो? अब कह रहे हैं कि स्लोप की वैल्यू जो हम क्वेश्चन दे रहे हैं हमको कितनी दे रही है? टू बाई थ्री।
three
चलो इक्वेट कर दो, क्योंकि इनका अपना स्लोप ये आया है, उनका स्लोप वो आया है, बस पॉइंट नहीं पता तो शायद पॉइंट दे दे। तो चलिए इक्वेट कर देते हैं। तो two upon under root four x minus three equal to कितना? टू बाई टू से टू क्या हो गया?
three cancel
कैंसिल। पलटी मार लेंगे तो under root four x minus three हो जाएगा, four x minus three equal to कितना? थ्री हो जाएगा।
three
स्क्वायर कर दीजिए दोनों तरफ तो four x minus three equal to three का स्क्वायर कितना? नाइन। रूट हट गया, हट गया जी। So four x equal to nine plus three हो गया twelve.
हाँ
So x equal to twelve by four. बोलिए यस और नो?
yes three three
एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? थ्री। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? थ्री। <clears throat> ओके, एक्स आ चुकी है, बट पॉइंट जो होता है किसी कर्व में अकेला एक्स नहीं होता, जोड़े में होता है एक्स कॉमा वाई। तो आइए वाई निकालते हैं। तो हमारे पास y is equal to कितना है? Under root four x minus three है, और x की वैल्यू देखिए हमारे पास थ्री आ चुकी है, आई ना भी, x की value three minus one, three minus three.
root four x minus three minus one हाँ twelve minus three nine
Okay, so four three ज़ा ट्वेल्व माइनस का थ्री, सो अपने पास क्या आ गया? अंडर रूट नाइन, और root nine plus minus three आएगा।
nine three नहीं sir Minus one भी तो है।
क्या आएगा? Plus minus three. Okay okay yes, y minus one भी है, मैंने देखा नहीं तो सॉरी, ये माइनस वन भी है कर्व में। देखिए भाई एक बार, एक बार मैंने क्या लिखा, ओ यस माइनस वन ही है, बिल्कुल सही, बाहर है माइनस वन, नो प्रॉब्लम, अब तो सही हो गया।
नहीं बाहर था ये। हाँ।
तो देखिए अपने पास क्या आ जाएगा, y is equal to plus minus three और माइनस का वन।
One
ओके, x तो अपन को पता चल चुका है, x कितना निकला है? थ्री। ओके, अब y निकालते हैं तो एक बार प्लस ले लीजिए, जब प्लस लेंगे तो थ्री माइनस वन हो जाएगा कितना? टू, और जब माइनस लेंगे तो माइनस थ्री माइनस वन बोले तो कितना? माइनस फोर।
minus four
तो आंसर हो जाएगा हमारे पास x कॉमा वाई क्या हो जाएगा भाई साहब? थ्री कॉमा माइनस का फोर, और एक आएगा थ्री कॉमा टू। तो हमारे दो आंसर निकलेंगे, एक आएगा थ्री कॉमा टू और एक आएगा three comma minus four. But आपकी बुक में केवल एक ही आंसर दिया हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उन्होंने रूट को पॉजिटिव में लिया है, नेगेटिव में, वाई की वैल्यू नेगेटिव नहीं ली है। ओके, <clears throat> एनी प्रॉब्लम?
no
यस। तो x की दो वैल्यूज आती हैं और x की दो वैल्यू, एक मिनट, यहाँ पे y की वैल्यू निकालनी थी, मैंने x की वैल्यू डाली है ना, y की वैल्यू, <clears throat> x की वैल्यू थ्री आई है <clears throat> और y की वैल्यू, <clears throat> y की वैल्यू, हाँ यहाँ मैंने गलती कर दी है, देखिए एक्चुअली मैंने मेरे पहले ये ले लिया था, हाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो गई बच्चों, फिर से कंसिडर करिए कहाँ पे, यहाँ के बाद पिक्चर यहाँ से शुरू हो रही है। देखिए x की वैल्यू थ्री आ गई ना, x की वैल्यू थ्री आ गई ना, अब y की वैल्यू निकालनी है, मैंने रूट नहीं लगाया। <clears throat> So y is equal to under root four x minus three और माइनस का one.
one
So y is equals to हो जाएगा अपने पास फोर इंटू एक्स की वैल्यू थ्री और माइनस थ्री और माइनस का वन। सो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस थ्री यानी कि नाइन और माइनस का
sir three into three बाहर आ जाएगा प्लस माइनस की क्या ज़रूरत है?
ऐसे नहीं हो, ऐसे नहीं होता बेटा, क्या बात कर रहे हो आप। फोर थ्री ज़ा twelve, twelve minus three equal to nine, और नाइन का रूट कितना होता है?
नाइन
Plus minus three minus one. तो दो ही आंसर आएँगे, बिल्कुल गलत नहीं है। आपकी बुक में कम आंसर्स दिए गए हैं, मेरा आंसर बिल्कुल सही है। एक बार प्लस थ्री लेने पर एक आंसर आएगा थ्री माइनस वन, और माइनस थ्री लेने पे माइनस थ्री माइनस वन, मतलब एक आंसर आएगा टू और एक आंसर आएगा माइनस फोर। तो कंप्लीटली पॉइंट क्या बनेंगे? एक्स वाई के जोड़े क्या बनेंगे? एक्स तो थ्री है, वाई की वैल्यू एक बार टू मिलेगी और एक बार क्या मिलेगी? माइनस फोर। तो आपकी बुक में जो आंसर दिया गया है थ्री कॉमा टू दिया गया है, वाई की निगेटिव वैल्यू नहीं ली गई है। <clears throat> बट ऐसा कहीं होता नहीं है कि वाई की निगेटिव वैल्यू ना हो, बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि कर्व अगर आपका ऊपर जाएगा और एक्स एक्सेस के नीचे जाएगा तो वैल्यू क्या हो जाएगी? निगेटिव हो जाएगी। बोलिए यस और नो।
यस
दो पॉइंट हो सकते हैं, क्यों नहीं हो सकते हैं?
फिर वहाँ कौन सा लिखना है?
दोनों आंसर लिखिए आप, दोनों सही है, अपना आंसर मोर करेक्ट है। देखिए ना, tangent भी तो निकल रही है, ये देखिए। हाँ, ये दोनों क्या है? पैरेलल हैं। दोनों क्या है? दो अलग अलग पॉइंट पे दो tangent निकलेंगी, दोनों पैरेलल हैं। और पैरेलल लाइन का स्लोप बराबर होता है, तो मतलब इसका स्लोप कितना होगा? टू बाई थ्री या थ्री बाई टू जो दिया था, और इसका स्लोप भी क्या होगा? थ्री बाई टू। तो दो पॉइंट क्यों नहीं आ सकते? बेशक आ सकते हैं। ओके, आ गया समझ में ना? तो इस तरीके से हम इसको करेंगे। चलिए कुछ और पॉइंट बात करते हैं इस चैप्टर में जो यूज होंगे कंसेप्ट। हाँ, इस चैप्टर में यूज होने वाले कंसेप्ट ये हैं कि देखिए, अगर कोई कर्व <clears throat> अगर कोई कर्व एक्स एक्सिस को आके टच करता है, अगर कोई कर्व एक्स एक्सिस को आके टच करता है, तो, तो बच्चों वाली बात है, एक्स एक्सिस में एक्स कोऑर्डिनेट तो जिंदा होता है बट वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है। और अगर कोई कर्व वाई एक्सिस को आके टच करता है तो ये भी बच्चों वाली बात है कि एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है मगर वाई कोऑर्डिनेट कुछ ना कुछ होता है।
Y
ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगर कोई लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो एक्स एक्सिस के पैरेलल है मतलब इसका स्लोप कितना होगा?
parallel
जीरो। क्योंकि कोई लाइन अगर एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो वो एक्स एक्सिस के साथ कितने डिग्री एंगल बनाएगी?
zero
ज़ीरो डिग्री। तो इसका जो स्लोप होगा वो होगा m equal to tan zero and tan zero equal to zero.
zero
दूसरी बात करते हैं, अगर कोई लाइन एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है, एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है या वाई एक्सिस के पैरेलल है, बात एक ही है, ये एक्स के परपेंडिकुलर है वाई एक्सिस के पैरेलल है, तो इसका जो स्लोप आएगा m is equal to कितना आएगा?
y हाँ पर हाँ
टेन नाइनटी, टेन और टेन नाइनटी कितना होता है?
नाइन्टी
इन्फानाइट। कितना होता है?
इन्फानाइट सर पर ऐसा वहाँ पे वाई के रिस्पेक्ट में क्यों नहीं चेक किया?
आई बात समझ में? क्या क्यों चेक करेंगे? क्योंकि क्योंकि स्लोप केवल और केवल एक्स एक्सिस से ही देखा जाता है।
पैरेलल है तो परपेंडिकुलर है।
स्लोप डिफाइंड ही एक्स एक्सिस के एंगल के साथ है।
हाँ।
स्लोप मतलब एक्स एक्सिस के साथ ही एंगल, ना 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 ना, बिल्कुल नहीं।
वाई से नहीं होता।
ढाल हमेशा एक्स एक्सिस से चेक होता है। आप जब किसी घाटी पे चढ़ाई चढ़ते हैं तो आप घाटी में चढ़ाई के लिए ये वाला एंगल महसूस करते हैं कि ये वाला एंगल महसूस करते हैं?
हम्म।
ये वाला।
ये ना हाँ कि चढ़ाई बहुत ज़्यादा है, यस और नो, तो इसी को तो ढाल बोलते हैं।
हाँ।
ये एंगल जो मिलता है, है ना, मतलब <clears throat> यस, देखिए tan theta equal to perpendicular upon base, perpendicular upon base, मतलब ये जो है परपेंडिकुलर बेस के रिस्पेक्ट में कितना ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, इसलिए एक्चुअली ढाल का मीनिंग यही है कि बेस के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर कितना उठा हुआ है।
एक्स एक्सिस से base ज़्यादा है। Yes
ओके, तो इससे पता चलता है। तो जब भी आप ढलान चेक करते हैं तो ये देख करके करते हैं, ये वाला एंगल देखते हैं, नीचे वाला, इधर वाला एंगल नहीं देखते हैं, ऊपर वाला, ठीक है ना।
okay
चलिए, सो ये हो गया अपने पास। तो मैं बात कर रहा था कि एक्स एक्सिस के कोई लाइन पैरेलल है तो उसका स्लोप कितना होगा, जीरो, और अगर कोई लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल है तो उसका स्लोप कितना होगा, इन्फिनिटी। कितना होगा, इन्फिनिटी, क्योंकि वाई एक्सिस के पैरेलल है। सो आंसर कितना होगा, टेन नाइनटी। स्लोप की वैल्यू कितनी होगी, टेन नाइनटी, और टेन नाइनटी कितना होता है, इन्फिनाइट।
nine
और याद रखिएगा इन्फिनाइट वाले क्वेश्चन को वन अपॉन जीरो लेके सॉल्व कीजिएगा। क्या लेके सॉल्व कीजिएगा, वन अपॉन जीरो लेकर के सॉल्व कीजिएगा।
one upon
डन, चलें आगे। चलिए दूसरी चीज, अगर दो लाइन पैरेलल हैं, एक का स्लोप है m1 और एक का स्लोप है m2, तो पैरेलल लाइन के स्लोप इक्वल होते हैं, यानी m1 इक्वल टू कितना, m2।
M two
yes, अगर दो लाइन पैरेलल हैं तो पैरेलल लाइन के स्लोप क्या होते हैं, इक्वल।
equal
ओके, और आपके पास अगर कोई भी लाइन दी गई है, suppose y plus two x minus six equal to zero, तो आपको करना क्या है, कोई भी लाइन का स्लोप पता करने के लिए इसे एक ही फॉर्म में आपको लिखना है, y equal to m x plus c.
C
तो y को अकेला छोड़ दीजिए, तो y is equal to ये हो जाएगा माइनस का टू एक्स और प्लस का सिक्स। अब देखिए यहाँ पे स्लोप चमक रहा है, कितना है स्लोप इसका, माइनस टू, तो यहाँ पे स्लोप कितना है, माइनस टू।
minus two minus two
तो इस तरीके से आप लाइन का स्लोप भी पहचान सकते हैं। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं कि अगर दो लाइनें परपेंडिकुलर हों तो क्या कंडीशन होती है, तब कंडीशन होती है m one into m two equal to minus one.
minus one
अगर दो लाइन परपेंडिकुलर हों तो एक का स्लोप है एम वन और दूसरे का स्लोप है एम टू, और दो लाइन अगर परपेंडिकुलर हैं तो m one into m two equals to कितना होगा, माइनस का वन।
minus one.
यस, दो लाइन अगर परपेंडिकुलर हैं तो m one into m two equal to minus one. तो अभी अपन ने क्या निकाला है, अभी अपन ने निकाला है किसी कर्व पर tangent का स्लोप।
Sir line की इक्वेशन
क्या निकाला अपन ने, किसी कर्व पर tangent का स्लोप। ओके, कर्व पर tangent का स्लोप कितना आया था, m equal to d y by d x, d y by d x.
d x d
अब मान लीजिए हमें नॉर्मल का स्लोप निकालना है, किसका स्लोप निकालना है, नॉर्मल मतलब इस पर परपेंडिकुलर, नॉर्मल मतलब इस पर परपेंडिकुलर।
normal
तो मैं मान लेता हूं इसका स्लोप कितना है, एम टू, और अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया कि m one into m two is equal to कितना होता है, माइनस वन।
perpendicular M two minus one
तो m two is equal to कितना हो जाएगा, minus one upon m one.
one
हो जाएगा। तो बड़ी मजे की बात है, नॉर्मल का भी स्लोप आ चुका है भैया। नॉर्मल का slope equal to minus one upon tangent का स्लोप क्या होता है, D by D x.
Y by D
तो ये भी याद रखिए, ये है नॉर्मल का स्लोप, इस चैप्टर का बहुत important formula, minus one upon D by D x. और इसी को इन शॉर्ट आप बोल सकते हैं M normal is equal to minus of D x by D Y. ध्यान से देख लीजिए, पलट करके डी एक्स ऊपर चला जाएगा और डी वाई नीचे आ जाएगा, तो ये भी आप इसको बोल सकते हैं। ठीक है जी, तो ये हो गया tangent और नॉर्मल के बीच का <clears throat> सारा का सारा डिफरेंस और सारी सारी अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर मैंने क्लियर करा दी है। अब केवल आपके पास क्वेश्चंस बचे हुए हैं, ओके, अब केवल आपके पास क्या बचे हुए हैं, क्वेश्चंस बचे हुए हैं।
क्वेश्चन
तो क्वेश्चंस को आपको लगाना है और जो क्वेश्चंस आपको नहीं बन रहे हैं उनको ज़रूर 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 आपको पूछना है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चंस।
और कुछ भी जेई के हैं और
ओके, देखिए अभी यहाँ पे एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन आया है, equation of the line. Okay, equation of the line, equation of line, line की इक्वेशन क्या होती है? अब लाइन की आपकी कौन सी इक्वेशन चाहिए? अगर आप लाइन का पॉइंट फॉर्म मांग रहे हैं, मतलब किसी पॉइंट से जाने वाली लाइन, किसी पॉइंट से जाने वाली लाइन, मान लीजिए कि सपोज कोई लाइन है वो किसी point x one comma y one से जा रही है और इस लाइन का स्लोप कितना है, एम, तो इस लाइन की इक्वेशन होगी y minus y one equal to m into x minus x one. ये है लाइन की इक्वेशन जिसमें आपको पॉइंट दिया हो और क्या दिया हो, स्लोप दिया हो। अगर आप मांग रहे हैं लाइन की इक्वेशन जिसमें आपको स्लोप पता है और इंटरसेप्ट पता है, स्लोप पता है और इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट मतलब वाई एक्सिस के साथ काटी गई लेंथ, मान लो ये सी है, तो इस इक्वेशन का नाम होता है y equal to m x plus c.
दो पॉइंट हाँ। C
Okay, अब बात करते हैं दो पॉइंट से जाने वाली लाइन। दो पॉइंट से पहला पॉइंट है एक्स वन वाई वन और दूसरा पॉइंट है x two Y two.
X two Y two
तो आप सबसे पहले इसका स्लोप निकाल लीजिए। तो दो पॉइंट को ज्वाइनिंग करने वाली लाइन का स्लोप कितना होता है, एम इक्वल टू वाई का difference y two minus y one upon x two minus x one.
two minus X.
अब पुराना वाला इक्वेशन लगा दीजिए, एक पॉइंट वाला जो अभी आपने पढ़ा, क्या था, y minus y one equal to m into x minus x one. अब एम की वैल्यू डाल दीजिए, तो y minus y one equal to m की वैल्यू क्या है भैया, y two minus y one upon x two minus x one और यहाँ ब्रैकेट में एक्स माइनस एक्स वन। तो ये आ चुका है टू पॉइंट का फॉर्म, मगर ये सारे आपको इस चैप्टर में काम में नहीं आएँगे, केवल आपको इस चैप्टर में काम यहाँ तक ही आएगा जितना मैंने आपको बताया है, एनसीईआरटी को अगर देखा जाए तो। ओके, इसमें यहाँ तक के कंसेप्ट से सारे क्वेश्चन आपको बन जाएँगे।